इक्कीस अगस्त दो हज़ार तेईस सोमवार, नाग पंचमी। यह मुहूर्त बीस अगस्त से रात को बारह बज के तेईस मिनट से शुभारंभ होगा। इक्कीस अगस्त दो बजकर के एक मिनट तक यह पंचमी का मुहूर्त रहेगा। इस समय हस्त नक्षत्र है और नक्षत्र का स्वामी चंद्रमा है। इस प्रकार के कुछ योग अपने बीच में बने हैं। इस योग पर यदि हम काल सर्प की पूजन करते हैं, काल सर्प का समाधान प्राप्त करते हैं, पूरे साल भर जो कष्ट आपके जीवन में आए हैं, जो परेशानी आ रही है, व्यापार में चलते चलते रुकावट आ रही है, बच्चे खूब मेहनत करते हैं, अच्छी पढ़ाई करते हैं, फिर भी वह पास होने में एक नंबर रह जाता है। इस प्रकार से बहुत सारी तकलीफें, वैवाहिक कार्य में तकलीफें, संतान सुख संपत्ति में तकलीफें आपके बीच में आती है, तो कहीं ना कहीं काल सर्प का प्रभाव आपके जीवन पर पड़ा हुआ है। यदि किसी ज्योतिषी ने आपको कह दिया है कि आपकी पत्रिका में काल सर्प है, घबराए नहीं, घबराहट तो होगी, लेकिन कुछ काल सर्प अच्छे भी होते हैं, कुछ काल सर्प आपको कष्टकारी भी होते हैं। यहाँ पर jyotish शास्त्र में बारह प्रकार के काल सर्प हैं, जिसमें अनंत काल सर्प, गोलिक काल सर्प, वासुकी काल सर्प, शंखपाल, पद्म काल सर्प, महापद्म, तक्षक, कर्कोटक, शंखचूर्ण, घातक, विषधर और शेषनाग। इस प्रकार से बारह काल सर्प हमारे jyotish शास्त्र में बताए गए हैं। बारह काल सर्प का प्रभाव अपने जीवन में अलग अलग तरीके से पड़ा करता है। आपको नहीं मालूम है कि आपको कौन से प्रकार का काल सर्प है। यह किसी विद्वान के माध्यम से आपको पता चल सकता है कि आपको कौन सा काल सर्प है। उस हिसाब से आप काल सर्प की पूजन करा सकते हैं किसी अच्छे विद्वान के द्वारा। लेकिन हमें जैन धर्म में ऐसे विद्वान बहुत कम मिलते हैं जो काल सर्प की पूजा पाठ कराते हों। काल सर्प की पूजा के प्रभाव में आप लोगों को शांति विधान करा देते हैं, नवग्रह की पूजन करा देते हैं, कुछ ऐसे विद्वान आपको कल्याण मंदिर का अनुष्ठान करा देते हैं। इस प्रकार की पूजन करा के आपसे कहते हैं कि काल सर्प का समाधान हो गया। ऐसा नहीं है। काल सर्प की एक अलग विधि है, एक अलग पद्धति है, जो मैंने बहुत बहुत सारी किताबों का स्वाध्याय करके, चाहे हिंदू ग्रंथ हों, चाहे जैन ग्रंथ हों, जहाँ से मुझे जो कुछ भी मिला उस सब को मैंने इकट्ठा करके एक ग्रंथ अपने मन में तैयार किया है। कोई ग्रंथ लिखा नहीं है, अपनी ग्रंथियों में तैयार किया है, यही भावना के साथ कि हमें जैन पद्धति से समाधान मिल सके, हमारा जैन भाई जैन धर्म से जुड़ा रहे, इधर उधर ना भटके, ना इधर उधर भागे, वह इसी पद्धति से अपने जीवन का समाधान प्राप्त कर सके। इसके लिए कुछ ऐसे उपाय जो मैंने आपके बीच में निकाले हैं। यदि आपको किसी ने कहा अनंत काल सर्प है तो आप अनंतनाथ भगवान का जाप करें, अनंत व्रत करें। इसके बाद आप पारसनाथ भगवान के चरणों में जाकर के हर रविवार को अभिषेक पूजन पाठ करें और शांति धारा करें। वह शांति धारा का जल किसी पीपल के वृक्ष में छोड़ करके आए। गुलिक काल सर्प है तो कंबल दान करें, चांदी धारण करें। वासुकी काल सर्प है तो सिराने आप थोड़े बाजरा रखिए, पक्षियों को सुबह सुबह डाल दीजिए। शंखपाल काल सर्प है, चार सौ ग्राम बादाम हर रविवार को आप मंदिर में दान करें। इसके बाद यदि पद्म काल सर्प है तो आप चालीस दिन तक पद्म प्रभु चालीसा पढ़ें, चालीस बार पढ़ें। पूरा होने के बाद आप पद्मपुरा जाकर के जितने साल के हो गए हैं उतनी परिक्रमा लगाइए और पास में ही बिजोरिया पारसनाथ हैं, वहाँ जाकर के परिक्रमा लगाइए, पूजन पाठ कीजिए। यदि महापद्म काल सर्प है यही उपाय कीजिए। चालीस दिन तक आपको पद्म प्रभु चालीसा पढ़ना है। पूरा होने के बाद आपको पद्मपुरा जाना है और पारसनाथ भगवान की पूजन पाठ करना है। इसके बाद तक्षक काल सर्प है तो ग्यारह नारियल आपको कल्याण मंदिर स्तोत्र का पाठ करते करते मंदिर में समर्पित करना है। फिर वहाँ से वह श्रीफल बहते हुए पानी में भी छोड़ सकते हैं या फिर वहीं के वहीं छोड़ करके आप वहाँ जाकर के प्रभु से प्रार्थना करें, हे प्रभु हमारे जीवन में आप ही पार लगाने वाले हो, इस प्रकार के भाव लेकर के। इसके बाद कर्कोटक कालसर्प है तो आप जहाँ पर पारसनाथ भगवान की मूर्ति धरणेंद्र और पद्मावती से संयुक्त हो, जैसे हुमचा पारसनाथ, वहाँ जाकर के आप पूजन पाठ कीजिए, आराधना कीजिए। कब करना है, शुक्रवार हो या फिर रविवार हो, उस समय जाकर के आप पूजन पाठ पद्धति करा सकते हैं। शंखचूर्ण कालसर्प हो तो रविवार को रात को सोने के पहले जहाँ सोते हैं वहाँ पर अपने सिराने जौ रख लीजिए और प्रातः काल वह जौ पक्षियों को डाल दीजिए। इसके बाद आप नेमिनाथ भगवान का जाप करें। नेमिनाथ भगवान कब से करें, क्योंकि उनका चिन्ह है शंख, वहीं पर जाकर के आप आराधना करें। राहु के कारक हुआ करते हैं, आपके जीवन में सुख शांति प्राप्त होगी। और साल में एक बार आप नेमिनाथ भगवान के दर्शन पूजन पाठ करेंगे, आपको सुख शांति प्राप्त हो सकती है। इसके बाद होता है घातक कालसर्प। आप मंदिरों में पीतल के बर्तन पूजन के सेट दान करें, जिससे अभिषेक होता है वह पीतल का पात्र आप मंदिर में भेंट कर सकते हैं। पीतल के बर्तनों में पूजन कीजिए। और इसके बाद अमावस्या को कभी वाहन ना चलाएं, न कोई सामान घर पे लेके आएं। अमावस्या पर आपको दूध ग्रहण नहीं करना है, आपको रात्रि भोजन नहीं करना है, तामसिक भोजन नहीं करना है। नाम है घातक, कुछ न कुछ घात आपके जीवन में जरूर होता रहेगा। इसके बचाव के लिए कुछ उपाय मैंने आपको बताए हैं। इसके बाद है विषधर कालसर्प। विषधर कालसर्प अपने आप में अच्छा नहीं माना जाता है, जहर का कारक होता है, परिवार में परेशानियां ही परेशानियां लाके खड़ा करता है, आपसी विचारधारा नहीं बनाता है, बहुत सारा कष्ट परिवार में लाके आके खड़ा कर देता है। इसके लिए पूरे परिवार के लोग मिलकर कल्याण मंदिर का पाठ करें। इसके बाद एक एक नारियल अपने अपने हाथ में लेकर के पारसनाथ भगवान को याद करें, तुमसे लाकी लगन उपसंहरम स्तोत्र का पाठ करें। वह नारियल बहते हुए पानी में छोड़ रहे हैं। रविवार को कर सकते हैं, अमावस्या को कर सकते हैं, या फिर आज नाग पंचमी है, नाग पंचमी पर उपाय क्या करना है, कुछ उपाय मैं आपको बताऊंगा। पहले आपको बारह प्रकार के कालसर्प, एक और अंतिम कालसर्प है जिसे कहते हैं शेष नाग कालसर्प। यह उपाय आपको रविवार को करना है। आज नाग पंचमी है, सोमवार है। रविवार की रात को आप ये सामग्री रखना है। लाल कपड़े में कुमकुम रखना है, चंदन रखना है, केसर रखना है, काली उड़द रखना है। और प्रातःकाल सोमवार को जहाँ पर भी दूसरे धर्म का मंदिर हो वहाँ किसी पुजारी को, पंडित को दान कर सकते हो। कोई ना ले तो आप बहते हुए पानी में छोड़ दिया करना। इस प्रकार से ये बारह प्रकार के कालसर्प आपके बीच में हैं। ऐसा हिंदू पद्धति में कहा जाता है कि उनके बारह ज्योतिर्लिंग हैं। हमारे जैन धर्म में भी भगवान पारसनाथ के कुछ प्रभावशाली तीर्थ स्थान हैं। यदि आपको लग रहा है कि पूरा परिवार परेशान है, मेरे कहने पर आप बारह पारसनाथ भगवान के तीर्थ स्थानों के दर्शन करो। आप देखिए पूरे भारत के कोने कोने में सबसे ज़्यादा पावन तीर्थ भगवान पारसनाथ के नाम के हुआ करते हैं। आप देखिए गुजरात में जाओ तो यहाँ पर महुआ पारसनाथ है, और थोड़े आगे जाओ आपको मिलेंगे नागफणी पारसनाथ, और थोड़े आगे जाइए इसी राजस्थान में आपको मिलेंगे अंधेश्वर पारसनाथ, यहीं पर ही आपको मिलेंगे अरिंदा पारसनाथ, यहीं पर आपको मिलेंगे बिजोलिया पारसनाथ। एक राजस्थान में प्रवेश करते ही आपको इतने पारसनाथ के दर्शन, चमरेश्वर पारसनाथ के भी दर्शन आपको राजस्थान में होंगे। इसके बाद आप आइए मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में आते ही आपको मक्सी पारसनाथ और पुष्पगिरी पारसनाथ, और थोड़े आगे आइए, जिस प्रकार से लोग उज्जैनी नगरी जाते हैं, ओंकारेश्वर जाते हैं, उसी प्रकार से आप सिद्धवरकूट जाइए, वहाँ पर भी हैं चमत्कारी पारसनाथ भगवान। उसके बाद और थोड़े आगे बढ़िए, बढ़ते बढ़ते आप महाराष्ट्र में पहुँचेंगे, वहाँ पर आपको मिलेंगे चिंतामणि कचनेर पारसनाथ। उसके बाद आपको सिरपुर अंतरिक्ष पारसनाथ, उसके बाद आपको मिलेंगे जिंतूर अंतरिक्ष पारसनाथ। इस प्रकार से पारसनाथ के ही दर्शन मिलते चले जाएंगे। और थोड़ा आगे जाओगे आपको फिर कर्नाटक में मिलेंगे बीजापुर सहस्त्रफणी पारसनाथ। और आगे तमिलनाडु जाओगे वहाँ पर आपको मिलेंगे मेल चितामूर पारसनाथ। इसके बाद काल सर्प का सही समाधान आपको मिलेगा हुमचा पारसनाथ, जहाँ पर साक्षात जीवंत स्थान है, चैतन्य स्थान है। उस स्थान पर जाकर के आप आराधना कीजिए। और इसके बाद जहाँ पर शेषनाग काल सर्प है, इसका सबसे अच्छा समाधान होता है सम्मेद शिखर की यात्रा करने से। आप पूरे मनोभाव के साथ सम्मेद शिखर की यात्रा सावन के महीने में करें। इक्कीस तारीख सोमवार है, नागपंचमी है। यदि हम एक चांदी के नाग नागिन और श्रीफल, जितने साल के हो गए उतने श्रीफल, उतना वजन नहीं उठा पाते हैं, उतने अखरोट ले जाइए। इस प्रकार से आप पारसनाथ भगवान के टोंक तक पहुंचिए। वहां तक नहीं ले जा पा रहे हैं तो नीचे जो प्राचीन मंदिर है भगवान पारसनाथ का, वहां जाइए, कल्याण मंदिर आराधना कीजिए, वहां पर उपसर्गहरम का पाठ कीजिए। उपसर्गहरम का पाठ देखिए, अभी मैं आपको सुना देता हूँ, जैसा अभी आपको समय मिले तो यह है उपसर्गहरम का पाठ। मेरे मुखारबिंद से आप जब भी लगे तो bhaktamar Wale Baba पर सुन लिया करें। यह पाठ है। उपसर्गहरम पासम पासम वंदामि कम्मगण मुक्कम विषहर विषृण्णासम मंगल कल्याण आवासम विषहर फुल्लिंगमंतम कंठे धारे दिजो सयामणो तस्य गहरोगमारी दुष्ट जरा जंते उवसामम चिट्ठौ दूरे मंतो तुच्छ पणामो विभव फलो होई नरतरे सुविजीवा पावंतिणा दुख दो गच्छम।
तोह सम्मते लथे चिंतामणि कप्पपाय बम्बये पावंती अवघेणं जीवा ऐरामरं ठाणं। इय संथदो महाजस भक्ति भर देणा तादेव दिज्जीवोहिं भवे भवे पास जिन चंदम। ओम अमरतरु कामधेनु चिंतामणिकं कामकुममादिया श्रीपासणाः सेवा गहणे सवेविदा सतम उपसगरं थोतं कादूणं जीर्ण संघ कल्याणं कणायणेन विहितं सभद्रबाहु गुरु जयदो। ओम अर्हं नमिदूर्ण पास विसहर विसृन्नासं जिणपुलिंग ह्रीं श्रीं क्लीं ब्लूं नमः। इस प्रकार से आप उपसंगरम का पाठ किया करें, आपके उपसर्ग को हरने वाला है। और आप सभी को मालूम है कि हमेशा सर्प चंदन के पेड़ पर लिपटे रहते हैं, फिर भी वह वृक्ष विषैला नहीं होता है। आपको चंदन का तिलक लगाना है, उसके बाद ही आपको घर से बाहर निकलना है। मंदिर में भी आप जाते हैं, मंदिर से बाहर निकले तो चंदन का तिलक जरूर लगाएं। इसके बाद जिन्हें कालसर्प है, परेशानियां बहुत आती हैं, वह एक साधु के हाथों से मयूर पंख ले लें और अपने घर में स्थापित करें। और सबसे अच्छा उपाय हमारे आचार्य मानतुंग स्वामी ने भक्तामर के माध्यम से बताया है। इकतालीस नंबर काव्य का पाठ कीजिए। नीले कपड़े पहन करके, नीले आसन पर बैठ करके आपने को पश्चिम दिशा में मुंह करके इस प्रकार से पाठ करना है। रक्ते क्षणं समद कोकिल कंठनीलम क्रोधोत्थतं फणिनिमुत्फणमापतन्तं आक्रामतिक्रमयुगेन निरस्त शङ्कस्त्वन्नागनाम दमने हृदयस्य पुंसः त्वन्नाम नागदमने हृदयस्य पुंसः। इस प्रकार से आपको कम से कम इकतालीस बार इस काव्य का पाठ करना है। रीति मंत्र के साथ, मंत्र जाप के साथ यदि हम पाठ करते हैं तो जीवन में जो परेशानी आपके जीवन में आई है, यह पारसनाथ की आराधना आपको सारी परेशानी से पार लगा सकती है। पढ़ते भी हैं, तुमसे लागी लगन ले लो अपनी शरण, पारस प्यारा मैं टो मैं टो जी, बोलिए संकट हमारा आपके संकटों को हरने वाले भगवान पारसनाथ इक्कीस तारीख आपके बीच में है। काल सर्प के पूजन आपको करना है। आइए भांडगांव भक्तामर तीर्थ, वहाँ पर जाकर के आप इस काल सर्प की पूजा करा सकते हैं। घबराएं नहीं, यह तीर्थ पैसों के लिए नहीं, आपके हर प्रकार के ग्रहों का समाधान आपको मिल सके। आप मिथ्यात्व से बचें और सम्यक्त्व में आपका मन लगा रहे, जिससे आप सम्यक दर्शन के साथ सम्यक ज्ञान को प्राप्त करके अंतिम अवस्था सम्यक चारित्र के साथ व्यतीत हो। यही भावना लेकर के मैंने इस प्रकार की भावना आपके बीच में रखी है। मैं आपके समाज का आहार ग्रहण करता हूँ। मैं भी चाहता हूँ इस आहार का प्रभाव आशीर्वाद के रूप में आपको प्राप्त हो सके। यही भावना के साथ मैंने कुछ उपाय आपके बीच में रखे हैं। नागपंचमी का पावन दिन आपके बीच में काल सर्प का समाधान करा सकता है। आइए, सोमवार है, इस मुहूर्त में आप यह उपाय कीजिए, आपके जीवन के सारे कष्ट दूर हों। मैं प्रभु पारसनाथ से यही प्रार्थना करता हूँ, हे भगवान पारसनाथ, आपने नमोकार के प्रभाव से नाग नागिन को भव से पार कर दिया। बस हे भगवान पारसनाथ, यह सारे भक्त आपकी पूजन करते हैं, आपकी वंदना करते हैं, आराधना करते हैं। यह सारे भक्त कष्टों से दूर हों, सारी परेशानी दूर हो, अच्छे भावों के साथ यह सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र को प्राप्त करके अपनी आत्मा का कल्याण कर सकें। यही भावना के साथ मैं भगवान पारसनाथ को नमोस्तु करते हुए आप सभी को काल सर्प का समाधान मिले। यह उपाय आप करते रहें, आपका जीवन आनंदित हो, प्रसन्नचित्त हो। यही भावना के साथ सभी भक्तों को मेरा बहुत बहुत आशीर्वाद।
विश्वास बढ़ेगा, हाथों से लिखोगे तो ही भाग्य जगेगा। इतिहास गढ़ेगा, विश्वास बढ़ेगा, हाथों से लिखोगे तो ही भाग्य जगेगा। हर कष्ट मिटेगा, स्पष्ट दिखेगा, बहुमान मिलेगा, बंधन भी हटेगा। गुरु प्रणाम सागर की वाणी में है असर। घर घर भक्तामर, हर घर भक्तामर, घर घर भक्तामर, हर घर भक्तामर, घर घर भक्तामर, हर घर भक्तामर। निर्वाण वीर संवत पच्चीस सौ अड़तालीस।